सो मेरी आप सब ठीक होंगे और जैसे कि आपको पता है कि नेपाली क्रिकेट टीम के जो किलाडी है संधीप लामचानी वो काफी सुर्खियों में आते तो इस बारे में फिर में एक सुर्खियों में आए भी और आज हम बात करने वाले संधीप लामचानी के बारे तो हम दिख लामी चानी को बहुत बड़ा यहां पे सर्प्राइज मिला है और यह जो सर्प्राइज है वो पूरे नेपाल टीम के लिए भी बहुत बढ़िया और हैपिनेस देने वाला है इसके अलावा जो नेपाली फैन है उनके लिए भी बहुत बड़ी खुसकबरी है तो दोस्तो क्रिकेट का प्रेमी है उसको पता तो होईगा कि संदीप लामी चाने कोन है लेकिन जिन ओडियंस को पता नहीं है उनके लिए भी मैं बता दूँ कि एक नेपाली क्रिकेटर है जो कि नेपाल नेशनल टीम के लिए खेलते हैं और राइट आरम लेग स्पिनर बोलर भी है जो कि एक यंगेस्ट प्लेयर है नेपाल के लिए किस साल के और वो अरुचोर नेपाल के हैं नेशनलिटी नेपाली है ही हाइट उनकी 1.73 मीटर है और बोलिंग लेग स्पिनर मैंने बता दिया आपको बैटिंग राइट हैं यानि कि बात की जाए तो जो संदीप लामी चानी ह है वो कुल मिला कर जो ओल राउंडर हैं वो हैं और ओल राउंडर के तोर पर वो अपनी नेपाल की टीम को काफी मैच जिता भी चुके हैं इसके साथ भी कई ऐसी लीग जो की विदेशों में लीग चलती है जैसे IPL है या फिर इसी परकार की कोई और लीग चलती है जो कि उनके लिए बहुत बड़ी बात है अभी यहां पे जो खबर निकल कर सामने आ रही है वो यह है कि संदीप लामिचानी को होबार्ट हेरीकेस दवारा बिग बेस टीटवंटी लीग के लिए फिर से चुना गया है यानि कि पहले भी वो खेलते थे बिग बेस टीटवं इचानी के लिए जबकि यहां पे पूरी क्रिकेट टीम के लिए जो कि नेपाल की क्रिकेट टीम है उनके लिए क्योंकि उनका कोई बंदा विदेश की कोई लीग खेल रहा है यह प्राउड की बात ही है और हम भी उमीद करते हैं कि दो बड़े टीटवंटी टूर्नामेट स तोर पर रखा जा सके इस लीग के अंदर ताकि वो अपने नाम को अपने परदर्शन को अपनी परतिबा को फैंस के सामने लाएं या फिर किरकेट जगत में एक नया इधियास बनाएं इस परकार की कई ऐसी एबिलिटीज हैं उनमें जो कि वो कर सकते हैं दोस्तों संदीप लामी चानी के लिए बदाइक दे सकते हैं हम और आप भी कुछ कहना चाहते हैं संदीप लामी चानी के बारे में तो जुरूर कहिए अपने वीचार कोमेंट सेक्शन में जूर लिखिए चलिए आज के लिए इतना हिर रखते हैं आगे को ने अपडेट मिलता है तो प्र पात करें संदीब लाम चानी के लिए पिछले साल काफी बारे में की आप आएंड कर्केट के लिए और अगर बात करें संदीब लाम-चानी के लिए रीण डिया गयाद सिंदेश तो यह इकिस साल का लडगा है मेरे चोटे लग रहे हैं वह काफी बड़ा लग रहा है जो दो अगस दोजार को पेदा हूं तो काफी सेमिलर रहे हैं तो बात करें तंदीव लामचानी के तो लेक्स पेनर एंड इस वाज अमेजिंग बैट्समैन भी है राइट हैं तो यह काफी सब दस्त है इसके लावा यह आई पील के अंदर भी केले हैं और और भी सारी लीक्स के अंदर केलते रहे हैं तो यह काफी अच्छी बात है कि यह इतने अच्छा बैट्समैन नेपाल का जो आगे सामने आ रहा है अगर आज की वीडियो आपको पसंदेंगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें शानल को सब्सक्राब करें